हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनील और आप देख रहे हैं फिजिकल एजुकेशन चैनल। आज हम देखेंगे पोल सॉरी अपना डाइविंग। तो देखते हैं आज क्या है। चलिए, ओके, डाइविंग मतलब गोताखोरी। तो पहला क्वेश्चन है, सभी डाइव गोताखोरी को किस पद्धति के द्वारा चिन्हित किया जाता है? तो इसे चिन्हित किया जाता है आपका तीन या चार क्रम में अंक जिसके अंत में अंग्रेजी की वर्णमाला का एक अक्षर भी होता है, है ना। तो इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन, डाइव को चिन्हित किए जाने वाले अंकों यानी प्लस वर्णों में सबसे पहला अंक क्या इंगित करता है? तो इसमें सबसे पहला अंक इंगित करता है डाइव से संबंधित समूह को। ठीक है, इसका आंसर ख होगा। नेक्स्ट, अगर डाइव से पहले 309 बी स्क्रीन पर अंकित होता है तो इसमें तीन आ, किस आ, किसको इंगित करता है? तो इसमें इंगित करता है आपका रिवर्स डाइव को। ठीक है, थ्री जो है रिवर्स डाइव को इंगित करता है। उसके बाद देखते हैं डाइव के अंतर्गत कितने समूह आते हैं। तो डाइव के अंतर्गत आपका छह समूह आते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, क्रमशः एक, दो तथा तीन कौन से डाइव समूहों को इंगित करते हैं? तो एक, दो और तीन जो है आपका फ्रंट, बैक तथा रिवर्स को इंगित करते हैं। फ्रंट मतलब एक, बैक मतलब सेकंड और रिवर्स मतलब तीन। तो ये आपका का आंसर सही होगा। छठवां आंसर देखते हैं, मीन्स छठवां क्वेश्चन, क्रमशः चार, पाँच और छः किस डाइव समूहों को इंगित करते हैं? तो ये आपका करता है ये इनवर्ड ट्विस्टिंग तथा आर्म स्टैंड। ठीक है, तो ये आपका चार, पाँच और छः डाइव समूह को इंगित करते हैं। सातवां है फ्रंट बैक रिवर्स तथा इनवर्ड इनवर्ड डाइव समूहों में द्वितीय अंक किसको इंगित करता है? तो इसमें आपका करता है फ्लाइंग फ्लाइंग एक्शन को करता है, है ना, फ्लाइंग एक्शन को इंगित करता है। नेक्स्ट है, अगर किसी डाइविंग में चिन्हित अंक करने वाले अंकों और प्लस वर्णमाला में द्वितीय अंक ज़ीरो हो तो यह क्या इंगित करता है? तो ये इंगित करता है आपका नो फ्लाइंग एक्शन, ज़ीरो है तो no flying action. Next question, dive को चिन्हित करने वाले अंक प्लस वर्णमाला में तीसरा अंक किसको इंगित करता है? तो अभी जस्ट पढ़े थे, किसको करते हैं आपका समर सॉल्ट, समर सॉल्ट को ना पढ़े नहीं थे इसको। डाइव को चिन्हित करने वाले अंक प्लस वर्णमाला में तीसरा अंक न हो तो ये किसको इंगित करता है? तो अगर ये आपका करता है 4.5 समर सॉल्ट को। थ्योरी इसको पढ़ेंगे, थोड़ा से ध्यान से वीडियो देखेंगे तो समझ आ जाएगा। चलिए, एकल डाइविंग प्रतियोगिता में निर्णय कितने जजों द्वारा दिया जाता है? तो इसके जो है सात जज होते हैं, सात जजों द्वारा निर्णय दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Twenty sorry twelve, synchronise diving एकल प्रतियोगिता में कितने जजों द्वारा निर्णय दिया जाता है? तो ये ग्यारह जज होते हैं इसमें, किसमें? एकल प्रतियोगिता में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई गोताखोर एक स्टार्ट लेने के पश्चात रुक कर पुनः स्टार्ट लेता है तो निर्णय प्रत्येक जजों के स्कोर से कितने अंक घटाने का होता है? तो इसमें कितने अंक घटाने का होता है? इसमें होता है आपका दो अंक। का आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जज द्वारा अधिकतम कितने अंक दिए जाते हैं? तो एक जज जो होते हैं उसमें ए, मतलब प्रत्येक जज होते हैं तो प्रत्येक जजों को सिर्फ वो तीन अंक ही, सॉरी दस अंक दे सकते हैं। दस अंक, दस अंक का उसमें रहता है आपका डाटा शीट। नेक्स्ट है, प्रदर्शन से पूर्व उद्घोषक द्वारा बताए गए डाइव के अलावा प्रदर्शन करने पर अधिकतम कितने अंक दिए जाएंगे? तो ये अधिकतम अंक दिए जाएंगे दो अंक। कितने अंक? दो अंक दिए जाएंगे। और प्रदर्शन से पूर्व उद्घोषक द्वारा बताए गए डाइव के अलावा मिश्रित रूप से डाइव पर अधिकतम कितने अंक दिए जाते हैं? तो अधिकतम अंक इसमें दिए जाते हैं साढ़े चार, यानी फोर पॉइंट फाइव अंक दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सत्रह, अगर कोई गोताखोर अपनी डाइव स्ट्रेट यानी ए, पाइक बी और टक सी या फ्री डी स्थित में स्थिति में डाइव का प्रदर्शन नहीं करता है तो जज कितने अंक अपने स्कोर में से काटता है घटाता है? तो इसमें आपका 0.5 से लेकर के दो अंक इसको घटा देते हैं का आंसर। अगर डाइव का प्रदर्शन स्ट्रेट में किया जाता है तो उसी अंग्रेजी उसे अंग्रेजी को सॉरी के किस वर्ण में इंगित किया जाता है? तो इसे आपका ए से इंगित किया जाता है। घा आंसर सही होगा। उन्नीसवां क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी तो उन्नीसवां क्वेश्चन है, अगर डाइव का प्रदर्शन पाइक में किया जाता है तो उसे अंग्रेजी के किस वर्णमाला से इंगित किया जाता है? पाइक। तो पाइक जो होता है उन्नीस, ये आपका बी से इंगित किया जाता है। अगर डाइव का प्रदर्शन टक में किया जाता है तो उसे अंग्रेजी के किस वर्ण से इंगित किया जाता है? तो इसे अंग्रेजी के आपका सी से इंगित करते हैं, सी अक्षर से। नेक्स्ट है, अगर डाइव का प्रदर्शन फ्री में किया जाता है तो उसे अंग्रेजी के किस वर्णमाला में, तो ये है डी आंसर इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए मैं आंसर लगाते जाता हूँ, आप क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा। तो 22 का जो आंसर है इसमें घ आंसर होगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डाइव के कितने सॉरी डाइव के लिए कितनी कितनी ऊंचाई पर स्प्रिंग बोर्ड का प्रयोग किया जाता है? तो इसको आप खोज के बताइएगा मुझे इसका सही आंसर कमेंट में। तेईस का जो है आंसर आपके लिए है, मैं इसमें सिर्फ आपको दो ऑप्शन दे देता हूँ, क या ग, इन दोनों में से एक है आंसर। तो आप लोग कमेंट में करके बताइए कौन सा है इसमें से। नेक्स्ट, डाइविंग की उस स्थिति को क्या कहते हैं? यह लंबा आंसर क्वेश्चन है, टाइम हो रहा है वीडियो मेरा। चौबीस का आंसर आपका क होगा टक। पच्चीस का आपका आंसर होगा कितना होगा? घ। स्ट्रेट डाइविंग के कौन सी स्थिति सबसे मुश्किल होती है? तो स्ट्रेट।
डाइविंग की उस स्थिति को क्या कहते हैं जिसमें शरीर कमर व घुटने के पास मुड़ता नहीं है? तो ये होता है स्ट्रेट, है ना। डाइविंग की इस, उस स्थिति को क्या कहते हैं जिसमें शरीर कमर के पास मुड़ता है और दोनों हाथ जांघ के पीछे पकड़े हुए होते हैं? तो इसका आंसर का है पाइक। नेक्स्ट देखते हैं, सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग में कितने खिलाड़ी एक टीम में प्रतिभाग करते हैं? सिंक्रोनाइज्ड तो चार हो सकता है इसका समथिंग। अट्ठाईस का आपका गा आंसर दो, अट्ठाईस का दो आंसर। अब उनतीस क्वेश्चन को आप लोग थोड़ा से पढ़ लीजिए, मैं इसका आंसर आपको बता रहा हूँ। और इसका आंसर है ख, पेल डाइविंग। नेक्स्ट, सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग में अगर सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग में अगर दोबारा से स्टार्ट यानी रीस्टार्ट लिया जा रहा है दोनों गोताखोरों द्वारा, तो निर्णय क्या होगा? तो इसका तीस का ख आंसर सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, सिंक्रोनाइज्ड का हिंदी अर्थ क्या है? तो इसका जो आंसर है ये आपके लिए है, सिंक्रोनाइज का। तो इसका भी ऑप्शन दे देता हूँ, इसमें से सिर्फ आपका या तो सीधा होगा या उल्टा होगा या समकाल होगा, एक को छोड़ दिया हूँ, इसमें तीनों में से एक आंसर है। तो आप बताएंगे इसके आंसर को कमेंट में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका थर्टी टू, और थर्टी टू का आंसर सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग में एक टीम के दोनों खिलाड़ियों द्वारा प्रदर्शन किस प्रकार का करना होता है? तो इस ये क्वेश्चन आपके लिए है। तो ये सब जो क्वेश्चन दिए हूँ उसका क्वेश्चन का कमेंट में आंसर दे सकते हैं, मैं उसको ज़रूर देखूंगा। अगर गलत होगा तो सही जवाब भी दूंगा। चलिए गुड नाइट, जय हिंद, जय भारत।